अगर आप एक iPhone यूज़र हैं तो आप अपने iPhone को different different methods, different different purpose या वर्क के लिए यूज़ करते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं आप अपने iPhone और एयरपॉड्स को एज अ stethoscope भी यूज़ कर सकते हैं? तो एक बार वीडियो में आगे जाने से पहले मैंने जो साउंड रिकॉर्ड किया है अपने हार्ट बीट का, उसको मैं सुना देता हूँ। ये साउंड मैंने रिकॉर्ड किया अपने iPhone को यूज़ करके, और आप अपने हेडफोन लगा लेना ताकि आपको ये साउंड एकदम क्लियरली सुनाई पड़े। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। आप अपने iPhone को, अगर आप एक मेडिकल स्टूडेंट हैं या डॉक्टर हैं, तो आप अपने iPhone को और एयरपॉड्स को यूज़ कर सकते हैं as a high quality stethoscope. कैसे करना है बहुत ईजी है, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आगे जाने से पहले आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं IIT-JAM 2022 की unacademy के ऊपर, तो एक Rank Booster Batch 6 है एम्बिशन IIT-JAM 2022 के लिए Mathematics, Physics, Chemistry और Biotechnology में। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आपको unacademy के सब्सक्रिप्शन के ऊपर डिस्काउंट चाहिए कैसा ही भी कोई भी सब्जेक्ट में, तो कोड यूज़ कीजिएगा CHALKTALK10। साथ ही में एक और IIT-JAM 2022 के लिए कम्प्लीटली फ्री में एक मॉक टेस्ट है जो कि 14th नवंबर और 28th नवंबर को होगा। फोर्टीन्थ वाला तो निकल गया, आगे वाले में आप इसमें फ्री में एनरोल कर सकते हैं और उसको दे सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये Physics, Chemistry, Mathematics, Biotechnology और स्टैटिस्टिक्स में होगा। आपको डिस्काउंट चाहिए तो कोड यूज़ कीजिएगा CHALKTALK10। चलिए अब बात करते हैं how to use your iPhone and your आपके जो एयरपॉड्स होते हैं उनको आप as a high quality stethoscope कैसे यूज़ कर सकते हैं। आपने पहले भी सुना होगा कि कोई डॉक्टर iPhone के कैमरा को, मैक्रो कैमरा को एक पेशेंट की आई को चेक करने के लिए यूज़ कर रहे थे, लेकिन हम इसको stethoscope के जैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने एयरपॉड्स को ऐसे निकालना है और अपने कान में लगा लेना है। आप, मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अपने दोनों एयरपॉड्स को अपने कान में अच्छे से फिट कर लें और आपके एयरपॉड्स आपके iPhone से कनेक्ट होने चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है कि अपने iPhone में कंट्रोल सेंटर में जाना है और वहाँ पर एक ऑप्शन होता है लाइव लिसन का, उस लाइव लिसन के ऑप्शन को ऑन कर देना है और अपने एयरपॉड्स को अपने कानों में लगा के रखना है। उसके बाद आप आपके iPhone का जो कॉलिंग वाला Mic होता है, जो कि iPhone में नीचे चार्जिंग पोर्ट के पास, पास प्रेजेंट होता है, उसको अपने चेस्ट के ऊपर रखना है, या फिर हमें जैसे कि ब्रीथिंग, आपको लंग्स को चेक करना होता है, बच्चा सांस कैसे ले रहा है, पेशेंट सांस कैसे ले रहा है, उसकी हार्ट बीट सही चल रही है कि नहीं चल रही है, जहाँ भी उसको प्लेस करना चाहें आप उसको धीरे से वहाँ पर रखिए। आप उसके बारे में एक और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, जब आप ऐसा कर रहे हो तो आसपास का एरिया पे शांति होनी चाहिए, अदरवाइज़ आपके एयरपोर्ट्स में जो आसपास की आवाज़ है वो भी सुनाई देगा। हालांकि इसको इम्प्रूव कर सकते हैं, जैसे ही आप इसको अपने चेस्ट के ऊपर रखेंगे, हार्ट के ऊपर रखेंगे, तो आपको आपकी हार्ट बीट बहुत ही अच्छे तरीके से सुनाई देगी। हालांकि इस चीज़ को अगर कोई आ, मेरे इस वीडियो को कोई ऐप डेवलपर देख रहा है तो प्लीज़ मेरा आप लोगों से एक सजेशन है कि आप इस लोग आप इस चीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं आ, एक ऐसा ऐप डेवलप करके जो कि बाहर की आउटसाइड की नॉइज़ को बिल्कुल मिनिमाइज़ कर दे और फोकस करे सिर्फ हार्ट के जो बीट होते हैं उसके ऊपर, या फिर ब्रीथिंग की जो साउंड होती है उसके ऊपर, लंग्स की साउंड होती है उसके ऊपर फोकस करे, तो इस चीज़ को और इम्प्रूव किया जाता है। हालांकि जो साउंड क्वालिटी है हार्ट की जो सुनाई पड़ती है वो बहुत ही ऑसम है। मैं आपको सुनाता हूँ एक सैंपल छोटा सा जो मैंने रिकॉर्ड किया है इसी stethoscope को यूज़ करके। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो और आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना ताकि इसका फ़ायदा बहुत सारे लोग उठा पाएँ और अपने iPhone को मेडिकल पर्पज़ के लिए लोगों को सर्व करने के लिए या इसी तरह की डिवाइसेस को लोगों को सर्व करने के लिए यूज़ कर सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.